पंकार सतनाम करता पुर्ख निर्पाओ निर्वेर अकाल मूरत अजुनिं सैपं गुर्परसाद ज्यान त्यान किछ कर्म ना जाना सार ना जाना तेरी सब ते वड़ा सत गुर्णान कर जिन कल राखी मेरी हर जुग जुग बगत उपाया पैज रखदा आया राम राजे हर नाखस दुस्ट हर मारया प्रहलाद तराया अंकारिया निंदकां पिठ दे नाम दे ओ मुखलाया जननानक ऐसा हर से विया अंत लए छडाया सलोक महला पहला आपे पांडे साजियन आपे पूरन दे इक नी दुद्ध समाईय एक चुले रहन चड़े इक निहाली पैसवन एक उपर रहन खड़े तिना सवारे नान का जिनका ओ नदर करे महला दूजा आपे साजे करे आप जाई पे रखे आप तिस्विच जन्त उपाए के देखे थाप उथाप किसनों कहिये नान का सब किछ आप पे आप पावडी वड़े कियां वड़े आईयां किछ कहना कहन न जाए सो करता कादर करीम देजियां रिजक संभाहे साई कार कमामनी तुर छोडी तिन नें पाए नान के एकी बाहरी होर दूजी नहीं जाए सो करे जेत सैर जाए वाहि गुरु जी का खलसा वाहि गुरु जी की फते सेब जी ने दया कीती है मेर कीती है सत संग दिया मुबारक कडिया बक्षिया हन पावन बानी दी विचार दा मुबारक समा बक्षिश कीता है सत गुरु गुरु राम दास पिता जी बक्षिश कर दे हन ओ परीपूरन परमातमा ओ वाहि गुरु सच्चा पिता उसने हरेक जोगदे वेची पगतानों उपाया है पैदा कीता है और कल्ला उपाया ही नहीं है पैदा कीता ही नहीं है ओ हर जोग जोग वेच अपने पगतान दी पैज भी रखदा ही आया है हर जोगदे वेची उनने पत रखी है इज़त रखी है पैज रखी है और साद संगत जी पगतां दी पैज भी रखदा है और सादे सामने परगट भी करदेओ प्रभू वेखो और फिर गुरु अमर्दास जी कहन दे ने हार जी ये तेरी वड़े आई पगतां दी पैज रख तू स्वामी पगत तेरी सरण आई साद गुरु कहन देखो ये उस प्रभू दी वड़े आई है क्योंके पगतो दी चरण शरण विच ने पहला दे वेखना पहेगा भी पगत कोने पगत दी की खेड है सत्गुरु बाणी विच बक्षिश कर दे दुकृत सुकृत मन दे संसार सग लाना सारा जो जगत है हर वे ले इन सोचां विच रहन दे यह कम तरमदे यह नहीं तरमदा यह करने यह नहीं करना यह ठीक यह गल्त यह कञ्या ने ते आपई ठीक गल्त मन लेने दृष्टी ते उद्दाँदी पावन है नहीं हुणो दे वे चूल जगए ने जैसा के सत्गुरु गुरु अमर्दास पिताजी विकेंदे ने सिमरित शास्तर पुन्न पाप भीचार दे तत्ताय सार न जानी तत्ताय सार न जानी गुरु बज्यों तत्ताय सार न जानी तिहीं गुणी संसार प्रमसुत्ता सुतिया रेन विहानी सुतियां सुतियां सारी जिंदगी लंग जान दी है क्योंके जागना जागन नीका हार की रतन मैं जागना मन जागे दी निशानी एए केंदे बानी मिठी लग दी है पर मेशर दा नाम मिठा लग दै साद संगत मन सोवत जागे तब प्रबनान क मीठे लागे पर जीवन दी सारी जड़ी है रात समा लंगता जा रहे है बेहती जात कदे द्रिष्ट ना तारत लंगी जान दी है जीवन दी खेड सारी और लगये बंदा दुकृत सुकृत मंदै संसार सगलाना दुहुं ते रहत पगत है कोई विरला जाना इन दुहां चीज्यां तो रहतो के अपनी सुर्त नू प्यारे दे प्यार विच जोड़ना वहे गुरु दी पगती विच जोड़ना सत गुरु केंदे सब को तेरा पगत कहाए सोई पगत तेरे मन पाए जेड़ा तेरे मान नू पान दै दिने रात रंगया रहन दै परमेश्यर दी बंदगी विच स्वास सिमरन दे रंगां विच जै सुर्त उची उठ गई है होने थे त्यान देने एदा पावे नहीं के ओदे अंदर जंगे मन दे दी वित्रेक नहीं करदा हो पाप पुन दी ओथे विचारने ऐसा नहीं है पर कई एथे ही उल्ज गएने सत्गुरा ने क्या इस मन नाल लडने जूजने मन नहीं में पासे जानदा है मन दे पासे जानदा है एनू रोकने पर कञ्या दा सुबा बन गया है रोज रोज मन दे पासे दी अंदरों इच्छे आवी करनी लडना मी मन दी चला की पसे तिलक नहीं बंदो जे पगतो है ताम पगतरव दास्टी ने कह दिता केंदे बेगम पुरा सहर को नाओ दूख अंधो नहीं तेठाओ ना तस्वीस खिराज ना माल खौफ ना खता खता केंदे ने गलती नू पगती विच चल दियां चल दियां कोई ऐसी स्टेज आ जान दी है सुर्त के ते उच्चे सिंगासन दे उते बैठ जान दी है खौफ न खता गलती दी गुझाए शीनी और स्यानियां ने पगत दे अरुथ कीते ने जिनने पैदी गत बना देती है जिस दी जिन्दगी विच्चों पै चले गया है पैदा ना सो गया है निर्पावनू ऐसे पियार विच जपिया है आप जी पिछले दिना विच आसा की बार विच वी सरवन कीता है एक नेही चाकरी जित पाव खसम न जाए पगताने ऐसे पगती पाव विच उसनू सिमरिया है खता दा डारी मुख गया है कोई पैई नहीं है खाउफ न खता न तरस जवाल सिमर ने थे ले जन्दा है दिने रात अठे पैर उस पासे दी लेव लगी गुरू रामदास पिता जी ने दे को दारन देता है केंदे माता बच्चे नो दुद पला रही है ओ जदो छडानती है बच्चा विलक दै पावें दूसरे पासे प्यालन है दुद बच्चे कोड़ो एना क समामी बरदाश ने कीता जान्दा एदना पगत दी दशा हुंदी है आखां जीमा विसरे मर जाओ सुर्त है उदी उच्ची सुर्त दे उच्चे रंगा विच्चे और सत गुरू गुरू रामदास पिता जी केंदे ओ परी पूरन परमातमा ओस ने हरेक जोग विच ऐसे पगती करनवालिया नू पैदा कीता है ते जेडे एदना दी पगती पाव विच लग जान्देने फिर खेड जगत दी बड़ी कमाल है उना पगतानू फिर कदे साध संगत जी गल विच संगल पा के नदी वाले पासे लजाया जान्दे कदे साध संगत जी पोटली बन के हाथी दे अगे ले के जान्देने और साद संगत जी दो उदारना आज देश छंत विच खासता और ते ने एक पगत प्रहलाद दी है ते दूसरी नाम देव जी दी है जदो आपां एस दी विचार कर देयां तां प्रहलाद और त्रोव ए दो पगत सत जुग देने हैं और पगत नाम देव जी कल जुग दे पंदरां पगतां दी बाणी गुरु गरंसा विच ए हर एक पगत दे जीवन दी खेड बड़ी आला है एदे विच दो जुग हो रांदे ने त्रेता ते फिर दूआ पर और पाई गुरु दास जी दी एक पगतां दी वार है दसमी वार पाई गुरु दास जी ग्यार मी फिर गुरु सिखां दी है जिनना नू सिखां दी पगत माल किया जनदा है पाई गुर्दास जी ने सारे जुगांदे कुछ पगतां दा जिकर कीता है कि में तरेते दे विच तारा राणी उस पर मेश्यर दी पगती कर दी है राती जाए सुनें गुर्बाणी कैसा पगती दा रंग चड़िया हुया है और राजा पिछे जान्दा है वो भी पगतो जान्दा है फेर साथ संगत जी पाई गुर्दास जी कहन दे पगत वड़ा राजा जनक है गुर्मक माया विच उदासी अपनी सुर्थ नू वेखना एक इदर जा रही है सिखी असल विच है इस सुर्थ दी तर्म दी खेड सारी सुर्थी दी खेड है गुर्ष सिखी है बलवान करना सुर्थ नूँ अपनी सुर्थ नूँ वेखना ए संसार दियां निकियां निकियां चीजयां विच आड़ता नहीं रही ए उस प्यारे दे प्यार विच उची उठदी है जेड़ा बंदा अपनी सुर्थ दा साखी गुरू दे शबद दी रौशनी विच बंदा है उसे वेले सुर्थ उची उठण लग पेंदी पाप छोट जान देने उनू बहुता चगड़ना नहीं पेंदा है उदी सुर्थ बहुता एथे नहीं खड़ी रहन दी पाप पन ओ एक उची अवस्था विच हो जान दा है फिर ओधी जिंदगी विच पुन नी पुन रह जान दा है नेकी ही नेकी रह जान दी है तां सत्गुरा ने बाणी विच आखिया काल में एहो पुन गुण गोबिंद गाए केंदे इस मनुखा देई विच इस कल जोग दे समे विच पुन कीया ओ दे गुणा नू गाणा ग्यानी संत सिंग मस्कीन हुरी अक्सर कया कर दे सिए इक कोई पुन का माना शुरू कर देओ केंदे इदे तो सारे ही पुन नू पुझ दे ने इक कोई पाप है उस करते नू पूल जाना जी दे तो पापां दी शंखला शुरू ओ जन्दी है सत्गुरु दाता जी केंदे पगत हो ए जे दी सुर्त हर वेले ओ दे रंग विच रंगी होई है दिने रात ते ऐसे पगत दी ओ प्रभू आप राखी कर दे पैज रख दे हर जुग जुग पगत उपाया पैज रखदा आया राम राजे हर नाकस दुष्ट हर मार्या प्रहलाद तराया दुष्ट और साद संगत जी ऐसा हर नाकस दुष्ट है माता पिता बच्चे नू पाल दे ने सत्गुरा ने उस प्रभू नू मिक्या तुम मेरा पिता तुम है मेरा माता पर इथे पिता ही वेरी हो गया है ये बड़ी कमाल दी कथा है साद संगत जी सडे ते पंथ विच गुरु सहब ने क्या तू परमेश्यर नू सिमरने बंदा केंदा कि में सिमर ये सत्गुर केंदे आप बचिया ते नू दस दे हाँ माराज कि में सिमरने केंदे राम जपो जी ऐसे ऐसे तुरू प्रहलाद जपियो हार जैसे तुरू जपदै कोई लालसा नहीं पहलना कड़े आगया मतरेई मावलनों गोद विच ओं फिर जदो जा रहे ने माने क्या पुतरा गोली ता हाँ मैं जापता पनें कीता पगती ने कीती सिमरन ने कीता राणी ता हाँ मैं गोली नहीं हाँ पर मेरे नाल विहार ऐसा हो रहे है सिमरन पजन तो वांजी रह गई है माँ फिर मैनू की में सारा कुछ मिल सकता है दुश्मन मित्तर की में बन सकते ने माँ सियानी सी ओने कोई हो जी सिखेया थोड़े देनी सी आप अंदरों सोजी वाली सी कैन लगी पर मेशर आरादी है जिद्दू होई है पतत पुनीताओ चल पया हुन करशड के पुत्तर जान लगे उदे पगती पावने पिता दे अंदर बल पर दिता ए बड़िया कमाल दिया कथाने डूंगे रहस दिया कथाने साद संगत पगती विच तेज पर ताप आजन्दा है साद संगत जी क्योंकि उस वाहे गुरू नू सिमरने जेड़ा सर्ब कला समरत है और जेड़ा ओदी पगती करेगा कुछ कला ओदी अंदर उसे वेले आणिया शुरू होई जानिया सुर्त जू उचेकार विच लग गई ओही पिता जेड़ा आपनी दूसरी पतनी नू एनी केण दी जुरत नहीं सी रखदा भी मेरी गोदी विच व पुत्तर नू क्यों कड़े है पुत्तर पगती लई रवाना होन लग गया केंदा है अद्दा राज पाग लेले तरो केंदा होन मैनू लोड नहीं है पगती जेड़ी है ओ एद्दा दे प्रेम दी खेड़ा है ताँ बेंटी करें पहला पता लगे भी पगत कैसा है सत्गुर केंदे एद्दा जपो पर मेश्यरन जिमे तरोवने जपया जिमे प्रहलाद ने जपया मां कह रही है पुत्तर तेरा बाप बहुत हंकारी करोदी है जालम है पुत्तर जिमे केंदा हो में करले पगत प्रहलाद केने ने माँ एदना पगतां दी कोलनों गाल लग जन्दी है पगती ये है उदर कोई लालसा नहीं एदर पगती दा रंग निर्पेता आ गई है तां गुरू की बाणी केन दी राम जपो जी ऐसे ऐसे तुरू प्रहलाद जपयो हर जैसे और सत गुरू अजदे नपावन बचना विच केन दे प्रभू ने हर एक जग विच पैदा की ते ने तरेते विच भी दूआ पर विच भी कल जग विच भी सत जग विच भी और एक सत जग एक कल जग दे दो पगतां दी गल कह के सारे जगानू कठे कर दिता गया है और केने ने देखो उस प्रभू ने हर नाखस दुष्ट हर मार्या पामे उसे प्रभू दे कोली हट करके पगती कीती होवे तप कीता होवे वर्दान लए होन जिनने मर्जी पर कोई ओदा पेद नहीं पा सकता इस वास्ते हाठ तप जेड़ा है ओ वर आदक ले के ओदे विच रुक जानदा है पर जेड़े प्रेमा पगती वाले हुंदेने ओदे विच हलूल हो जानदेने ओदे विच लीन हो जानदेने बड़े वर्दान नाले आपने आपनू समयदा सी मैं बड़ा समरत हो गयां परो परी पूरन परमातमा दी खेड बड़ी अलोक के ओसने एदे सारे वरांदा त्यान रख दिया होया मीं आपने पगत दी रखिया कर दिया होयां हर नाख सिदुष्ट हर मारिया प्रहलाद तराया और एवी आप जी दी ज्यात वास्ते बेंती कर दियां गुरू गरंथ सैब जी दे अंदर सब तो वदीक वारी जेकर किसे गाथा दा कथा दा जिक्र है ता केवल ते केवल पगत तरोवदी कथा है सारे गुरू गरंथ साविच बारं बार सब तो वदीक जिस गाथा नू किया गया है जिस कथा नू किया गया है चौथे पात्षा कह रहे ने तीसरे पात्षा कह रहे ने नाम देव कह रहे ने कबीर कह रहे ने सब नड़ो वद्वार जिक्र कीता गया है फिर अग्य बक्षिश कीती अहंकारिया निंद कांपिठ दे नाम देओ मुखलाया और साद संगत जी ये ते गुरु रामदास पाथशा कह रहे ने सेखदा ते सिदक है गुर्बानी साद संगत जी सचो सच है जो तोरतों हुकम आ रहे है वो ही किया जा रहे है बानी तोरती है और फिर पगत जी ने आप भी अपनी बानी विच जिकर कीता है बारं बार केंदे ग्या सांदेओरे विच पर टेड़ टेड़ कह के बाउं फड़के मैनू ते तके मार के बार कड़ दिता है हे प्रभु मरे होया मुक्ती देंगा कौन वेखेगा मैं तेरा सेव का पगती हरी परी सी देओरे पाचे बैठा जाए बैग्या इत्थों पता लगदे भी पगती विच कुई लाड़ प्यार दी बात है पगती विच कुछ प्रेम दे दावे दियां गल्लां दियां ओदना उस प्रभु दे अगयासा की वार विचि आप जी सरवन कर चुके हो साहिप सेती हुकम ना चल्ला कही वने अरदास साद संगत जी कञ्यादा अरदास करना मी हुक्म जैसा हुन्दै कञ्यादा इद्ना प्रभूनु कैना साद संगत जी उस दावे विच वी बेंती दा पावंदै ओदे विचंदर प्रेम बगती चल रही है फेर दिया द्योहरा नामे को पंडियन को पिछवार ला अंकार्या निंदकां पिठ दे नाम देओ मुखलाया जन नानक ऐसा हर सेविया अंत लए छड़ाया आख देने चवते नानक हे नानक इंज कै परमेशर दे सेवक जिस जिसने वी उनु त्याया है जिस जिसने वी ओसनों सिमरिया है अंत लए छड़ाया अंत दार्थ अखीर भी हुंदे अंत दार्थे थे जरूर भी बन्दा है जन नानक ऐसा हर से विया जदो बन्दा कहन दे होर किसे पासे गल नहीं बनेगी अंतनों उथे थे बनी जाएगी इतना इत अंत दार्थ जरूर जेडा जेडा भी है नानक ऐसा परमेशर दी सेवा पगती विच लगदा है अखीर नू जरूर प्रभु उसनू छड़ा लेंदा हर एक तरह दे बिगना तो पार ले जन्दा है सलोक महला पहला आप पे पांडे साधियन आप पे पूरण दे एक नी दुद्द समाई एक चुले रहन चड़े सद संगत जी आ स्रीरां दे पांडे सारे उस वाहे गुरू जी ने बनाए ने और बहुत थामा ते बानी विच शरीर नू पांडे क्या गया है माटी एक अनेक पांथ कर साध जी साध जन हारे नांकच पोच माटी कै पांडे, नांकच पोच कुम्भारे ओ करनवाला वाहि गुरू ओदे विच कोई कमी नहीं है ओदे विच कोई कमी नहीं और ओदे बनाए तत्तां विच भी कमी कोई नहीं शत गुरू केंदे हुन फिर सत्गुरु बानी विचे भी केंदे ने केंदे पंडा हच्छा सोय जो तिस पाव सी पंडा आत्मलीन तो ता हच्छा ना हुए सी स्रीर नू बहुत थामा ते पंडा गया है क्या परवासा इस पंडे का इतनक लाग गय ठनका है ते चुरासी लख जूनिया विच्चो स्रेष्ट है ओदी किर्पा नाड मिल गया है जोर सड़ा कोई नहीं पर सत्गुरु कहन दे मिट्टी दे पंडे दी तरह माडा जया ठोकर लगगे ठीकरी हो जन्द सारे पंडे उस प्रभूने साजे हन और फेर आपपे पूरण दे इन पंडेया विच वस्तुआ मियो आप पंडे और आप जी स्याने सजन बैठे हो पंडा होवे उस अधमल वस्तु नाली बाउता बन दे जेडे पंडे विच जिद्दान दी वस्तुआ पादे उस अधमल बन जन्द आप एको ज़े दो पंडे लेके अंदे हां एक कूडे दान लही ला सकदे हैं एक विच गोका के हो रख सकदे हैं पॉरन दार्थ परणावी हुंदाइ पूरन दाएकर्थ हुंदाइ पूरया आपकरदाए अधूरयान। ग्यानिया ने एदों में पाव इस शब्द विच लाए ने ते मैं अग्गे वी बेंटी करदा हंकार जदो दखल देंदा है उदो काम विगड़ दै जदों कोई बंदा एक पंग्ती दे दो अर्थ करे ते मान करे मैं विद्वान वड़ा ते कोई होर तैस विचाजे आखे कल मैं चार करने ने मैं उदे तो बड़ा फिर कोई आखे मैं आठ करने ने एद्दा फिर गुर्बानी दी खिचा खिची हो जन दी है ते सरोते यान दे पल्ले की पेंदा है पल्ले नी पेंदा कुछ हंकार और इचाटी अंदर दखल देंदा है क्योंके माराज कहेंदे जिन्ना पोत्तै पुन सेग्यान बीचारी जिन्ना पोत्तै पुन तिन होमें मारी एवेनी मर्दी पूर्बले पुन करम होन गुरू दी किरपा नाड आसा की वार दे अंदर होमें दियां बहुत बरीकियां दर साइयां गई है आप जी पिछले एक मीने तो सरवन कर रहे हो पर सत्गुरा ने एवी किया है दारू पी इसमाई इला इलाज बिमारी नहीं है दारू पी इसमाईंदार थै एस रोगदा दारू है और गुरू दे शबद दी कमाई नाड होमें दिसन लगदी है और ए एनी तगडी है पर दिसदियां एट दोड जन दी है जिननू गुरू दे प्यार विच्चों ठीक ठीके दिसन लगपवे ओधी मिटवी जन दी है गुरू दी किर्पा सदका इसनू वेखना एदियां चलाकियां जिमें दूसरे आनू ते बंदा वेखदय आपने अंदर दी होनू गुरू शबद विच्चों वेखना फेर गल बनेंगी रंग हस्तें रंग रोवें चुप भी कर जाए फेर पता लगेगा कई वरी रोना आएगा कई वरी हासा आएगा भी ये मन करदा की यह दियां चलाकियां की ने तो खेर सत्गुर्ष सचे पात्षा बक्षिश कर दे, केंदे सारे पंडे उसे ने साजे ने सारिया विच वस्टुवां पांदाए पूरण वस्तुपानी पूरण पूरण कर देना, अदूरेयान पूरे करके तार देना आप ही किर्पा कर दाए तो बेंती कर रहे हैं सी ओथे वगाड़ पैदा हो जानदा है ते जे कर कोई हठ करे नहीं इक कोई अर्थ है वो पहला ही अपनी अकल नू सब तो सिखरते रख लेंदा है वो थे बहुत अर्थां दी जदो गल नहीं न इस वास्ते cooking एप आवना दा मारग है पावना ही ग्यान होंदा है सच्छा पावनादे वेंदा विच सुर्त जदो वेंदा लग पैंदी हैं फिर कदे कदे ये अद्दा होंदा भी ये अद्दा अर्थ पर इंज लग दा भी शायद इंज भी हो भे तो कई ग्यानी इस प्रेम विच पए होए नेते मैं अग्गे भी बेंती करदा साथ संगत जी दानते ना दा एक संसार पर सिद ग्यानी होया है और ओदे बारे लोकां दे विच बहुती कंट्रोवर्सी नहीं है उन्हों सारे एक खास दरजे दा विद्वान ग्यानी मन देने ते ओ कहनदा है भी जेड़ी पोईट्री है जेड़ी कवता है ओदे अर्थां दे कई पाखहन उन्हें अपनी खोज मताबक दसे है भी सेवन लेयर्ज हों दियाने ओ कहनदा चलो ओदी खोज है असी ओदी खोज तो एना जरूर सिख दे हा के पोईट्री दे अर्थ एक तो वद हुन देने और स्याने टीचर वी स्कूलां विच कदे वेखना ओ जदो किसे कवता दी व्याखिया करनी होवे मैं वेखिया है ओ बच्यानु कैनगे एक वर येनु गाह के सुना फिर दूसरे बच्यानु कैनगे तुँआ तीसरे नु कैनगे तुँआ ते पोईट्री दे विच एक कमाल है बंदा ओसनु चानल सुनदा जावे सुनदा जावे बंदे दे आपने अंदर ले कई हिस्से खुलने शुरू हो जान दे बंदे दे अंदर भी उस प्रभू ने बे अंत बक्ष्यां पाईया है गुरू अमर्दास पिता जी ता कहन दे ने एक ना दसवा दो आर दिखाया जिना नू दिखा देंदा ओथे ते बड़े ही रतन ने ओथे ते बड़ी नहीं पाता कही है ने गुरू अमर्दासी ने तो एस वास्ते गुर्बानी दी अर्थ व्याखिया विच एक अर्थ तो वद खोल भी अंदरों होनी चाहिए दी सुर्थ निमरता विच रवे पर बहुते अर्थानू करके हंकार करन वाली रूचीतों मी बचना चाहिए दै क्योंके गुर्बानी इस जग में चानन असी रोशनी परापत करके आपनी मंजल ते पहुंचना है तो सत्गुरु कहने ने आपपे ही उसने पंडे साजे ने आपपे पंडे साजे ना आपपे पूरण दे इकनी दुद्ध समाईय एकना पंडियां वेचों ने दुद्ध पादिता है एदे अर्थ बहुते ग्यानियां ने कीते ने सुक एक चुले रहन चड़े एक हरवे लेता पड़े रहन देने दुखी रहन देने साद संगत जी दोद दियां साखिया बहुत ने गुरु नानक पात्षा दे पवितर जीवन वीच 47.10 के गये ने कुछ गुरु नानक पात्षा दे इतिहास बारे बाता आप जी ने पहला मी सरवन कीतिया होन गिया गुरु नानक पाथशा जित्थे होन कीरत पुरसाब नगर वसिया होय है करते दी कीरती दापुर एवी गुरु से बांदी इस जगत नू वड़ी बक्षिश है सत्गुरा ने कुछ पेंती नाम एद्दा दे दिते ने अपने गुरु सिखानू कीरत पुरसाब जित्थे करते दी कीरती हुन दी है फिर तरण तारण साहिब जित्थे डुबदिया रूँ आनू तरण दातान मिल जान दा है करते दई पूर बना दिता है फिर अनंद पूर साब दी बक्षिश कीती तो जिथे होन कीरत पूर साब शशोबत है एथे एक पीर ऐ बुढण शा गुरुनानक सैब दे दर्शन कीते गदगद हो गया माराजनू उसने दुद पेटा कीता है सत गुरु शक देने शेमे जामे दा इकरार कर देने शेमे जामे विच फेर पहुँच देने निहाल कर देने और साद संगत जी दोद सजरा रिंदा है सो साल तक ए बड़े डूंगे रमजदिया कथाने अंदर ले प्रेमा पगती दे पावदिया कथाने फिर गुरु नानक पिता माहराद जदो अचल वटाले मेले विच जन देने जोगियानू सत्गुर सचे पात्षा जित्थे तक जोगी पहुंचे सी ओदू अगले राव खाँँ देने सत्गुरां दी गोष्टी हुंदी है बाब्बे कीती सिद्ध गोष्ट शब्द शांत सिद्धा विच आई सारे तपे हुए सी गुरु नानक सेब दे सामे पर तन गुरु नानक पात्षा ने सारे यां दी तपश गुरु नानक नू तपा नहीं सक दी पर गुरु नानक सेब दी रसना तो जदो अमरत बचना दी बारश हुंदी है केंदे बाब्बे दे बोल सुनके तपदे हुए जोगी शांत हो जांदे ने बाब्बे कीती सिद्ध गोष्ट शब्द शांत सिद्धा विच आई तो खेर लम्मी कथा है ये थो बाब्बा जी जोगीया नू अगले रा हां ते तोर केताई होना जोगीया ने किया सिद्ध बोलन शुब बचन तन नानक तेरी वड़ी कमाई वड़ा पुर्ख परगटिया कल जुग अंदर जोट जगाई जित्धे तक पहुंच एसी बाबा अगे लाजान दा है एही गुरु नानक दी वड़ी आई है क्योंके सत गुरु दी द्रिष्टी विच कोई ओपरा है ही नहीं जेडा गुरु नानक दे प्यार विच पैजए ओदे लई कोई ओपरा नहीं रहन दा मेलियों बाबा उठिया मुलताने दी जारत जाई अगों पीर मुलतान दे दुद कटोरा परले आई साद संगत जी बाबा जी जारत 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 क्योंके गुरु नानक दी आमद नाली उनानू कबराटा होन लगियां। कोई रस्ता ही नहीं है और मेरे पात्षय केंदे चरन तूड बनेंगा परवान हो जाएंगा। दुद दा कटोरा परके पेज देनें जी में इस कटोरे विच जगा नहीं मुलतान विच जगा नहीं। होन साद संगत जी जे कटोरे दे विच जगा बनानी जी में संसार बनान दै हंकार दे तलते। ये दे विच कोई ठोस चीज रखिये तरलते पहला पाया है। एदे विच ठोस वस्तू रखांगे दुद डुलेगा। पर बाबा जी की कर दे ने बाबे कड कर बगलते चमेली दुद विच मिलाई। जियों सागर विच गंग समाई बाबे ने ना चमेली दा फोलुते रखिया। जेडा सजन लेके आया सी केंदे जाके पीरा नुहुन एही कटोरा दे दे। और साद संगत बाबा जी ने दस्या भी तो अड़ा पामे धोद धोद है। पर फिर भी छोटी जी चार दिवारी विच सुर्थ कैद है। एदे उत्ते चमेली दा फोल पे देखनू कटोरे दे विच है। पर एदी सुगंदी बार जा रही है। पर फैसर पूरण सिंग जी कैंदे ने संत किसे भी मजब विच होवे। जी वो वाक्याई संत है वो सारे संसार दा संजा ओजन दा है। मसकीन जी दस्या कर देने एक गटना। कैंदे मेरे कोड कुछ सजन आये। कैंदे असी तो अनू राष्टरी संत दा खिताब देना है। मसकीन जी कैंदे मैं बड़ी निमरता नड़ हाथ जोड़े आखिया। वैसे ते मैं संत हां ही नहीं। ते मैंनू एक खिताब दी लोड़ने मैं संत नहीं हां। पर कैंदे मैं तो अनू इनना दस देना जीड़ा संत हो जानदा है। ओ फिर किसे राष्टर दा नहीं हंदा ए छोटे संकलपने। साद संकत संत फिर जीड़ा है। पगत कहलो संत कहलो जन को ब्रम ग्यानी को बड़े शब्दने इना विच बड़ी नेडत है अर्थां दी। कुछ वखरियां वखरियां थामामी इना विच ब्यान कीती हैं पर बहुत ही नेडता है। ग्यानिजी केंदे जेडा संतो जान दा राश्टर दा कितो रहन दा साथ संगत जी एही ते गुरबानी दी वडियाई है सथ गुराँ दी सुर्थोना खंडां ब्रेमंदां विच वस दी जोत नालिक में कै जेडा गुरु दे प्यार विच आउंदे सत्गुरु ओस दी सुर्त नोमी खंडां ब्रेमंडां विच वर्त रही जोत दे नालिक सुर कर देंदे ने खैर कटोरा वापस गया मुल्तान दे पीर उनानू सोजी हो आई गुरु बाबाजी ने उनानू दसेया कि पाई सुर्त जिननी देर तक निर्मल ना हो वे धृष्टी निर्मल ना हो वे जगा हुंदियां मी जगा दिखायी नहींदे ते जिद्दां दी जगा दी तुसी गल कर दीयां मेरे वाले स्वाल सुटे है मैं किते उद्दां दी जगा बनान लई आया भी नहीं यां और बेंती कर दियां एसे लई गुरुनानक दी जगा स्रिष्टी दे कण कण विचे हरेक दे हिर दे विचे क्योंके गुरुनानक जगा बनान लई नहीं आये गुरु नानक तुटियानू जोडन लई आये डुबदियानू उतारन लई आये पुलियानू राये पान लई आये जगत नू सोख देन लई आये और ओ पवितर कथा जड़ी गुरु नानक दे आगमन दी कल आपां विचारांगे भेंती करदियां ओ छण ओ पल ओ कड़ी जितन गुरु नानक सचे पात्षा ने इस तरती नू अपनी छो बक्षिश कीती ए तरती जड़ी है नूर नाल चमकुठी और गुरु अर्जिन पात्षा केंदे ने प्रग्ट पाई सगले जो गयांतर गुरु नानक की वड़े आई और ग्यानी पुर्ष केंदे ने जिवे जियुए समा बीतदा जाएगा गुरु नानक दी वड़े आई चौँहां कुंटाँ विच होएगी पिछे जे एक कटना आई तुसी सारे याने वेखेया होने एक वड़ी संस्था है संसार दी हालांके चलो असी ये ना गल्ला तो बहुत अग्ये गुरु नानक नू जानना है अदब विच जुडने पर फिर भी चलो जेस थांदे उत्ते देशांदे लोग ही ओदे विच शामल हुंदे ने ते साद संगत शैद यू एनू है जा कोई संस्था है ओदे विच मनुखी अदकारां दी ते होर पवित्र बचना दी लेखनी लिखी जानी सी एक मुसलमान सज्जन ने उने बाद विच दसे आया है मीडिये विच आया है ओ केंदे तेन बचन गुरु नानक दे मैं उना नू लेख के देते तो साद संगत तां बेंती कर रहे हैं प्रगट पई सगले जोगी अंतर गुरु नानक की वड़े आई जदो दोद दा कटोरा गया वापस उना नू जवाब मिल गया दोड के आये गुरु नानक पात्षा नू उना ने सिजदे कीते तो आज दा ये पवितर सलोक सारे पांडे प्रभू ने साजे ने सारे विच वस्तुआओ आप पांदे पूरनता तक लेके आप जानदे इकनी दुद समाईय एक चुल्ले रहन चड़े इकना दे विच सोख रूप दो दोसने पादिता हुया है एक चुल्ले दे उते चड़े रहन देने तपदे रहन देने सड़ दे रहन देने दुख नाल, चिन्ता नाल, फिकर नाल, जोर्या नाल। पर एदे आशरेती सारे फैसले नी हुं दे, इक नीहाली पैसवन, इक उपर रेहना खडे, इक तांट लायाँ दे उतते पई ने अराम दी मुद्रा, इक उपर रहन खड़े एक नानू पैरेदारी रातना जागणिया मिलियाने पर बंदा कई वारी इना बारी हालता नू वेख के अंदाजा लाना शुरू कर दिन दे ए देते बड़ी किरपे ए देते बड़ी किरपे पामे ए भी ओदे हुकम विच है पर इना मियारां दे आसरे उते फैसले नहीं कीते जा सकते भी ये देते किरपे ते ये तर जाएगा नहीं हो सकते सोखोसनू डोब रहे होन गाल रहे होन उनू रब तो तोड़ देता होवे दुखदारू सुख रोग पयादी होदे उते खेड़ वर्त गई होवे सत्गुरु दाता जी बक्षिश कर दे केंदे एक निहाली पैसवन एक उपर रहन खड़े तिना सवारे नान का जिनका ओ नदर करे पाईये दे तो अग्यो दी नदर दी खेड़ जिमें जब जी साब दे अखीर विच सलोक दी विचार कर दियां ग्यानी पुर्खान ए बचन के ने भी ए उस दाते दी खेड़ करमी आपो आपनी के नेड़ के दूर चंगियाईयां बुरयाईयां वाचय तर्म हदूरो वाचदै ओदी द्रिष्टी तों कुछ भी चीजे तरोदर नहीं हो सकती है उन्हें खेली ऐसा रचाया लिख नामें तर्म बहलिया नानक जी उपाएक है उद्य प्रबंद ही ऐसा है उस प्रबूदा सत्गुर सचे पात्षा केंदे नानक जी उपाएक है लिख नामें तर्म बहलिया उथे सचे ही साच निपड़े चुन वक्ख कडे जजमलिया आप जी पिछे सर्वन कर चुके हो सत्गुरु दाता जी केंदे ओधी द्रिष्टी तो कुछ भी ओले नहीं चंगियाईया बुरियाईया वाचय तर्म हदूर करमी आपो अपनी के नेड़े के दूर पर पूरण सिंग जी केंदे अगली पंगती होर एक वड़े कारवल लेके जन्दी है जिन्नी नाम ते आया गए मसकत का हाल चंगियाईया बुरियाईया वाचय जा रहिया ने दूर नेड़े दी खेड चल रही है पर इदे तो अग्यवी में रह चोली अड़नी है गुरु नानक पिताजी आज किरपा करो आप जीदा पावन परकाश द्याड़ा मना रहे हां रोज रोज सुन दियाँ तो अनूराबदी दरगा तो एवड़ियाई मिली है बाब्बा पेंदा सच खंड नवनिद नाम गरीबी पाई हे गुरु नानक पिताजी तो अनू उस प्रभू दे दर तो सिरोपाव मिलियाँ है तो अनू अथो मान मिलियाँ है पेहनाया गया बाब्बा पेंदा सच खंड ते दाता जी हो थो तो अनू नौ निद नाम मिली है नौ दे नौ खजानने जी दे विच्चों उपजदेने तो अनू वो नाम मिली है गरीबी मिली है निमरता मिली है सड़ा हंकार सिखरानू शोर है तो अनू वो दे दर तो निमरता निर्मानता मिली कुछ किन का सानूमी बक्ष देओ कुछ सड़ी वी चोली विच पादयो असी वी निमरता विच इस्तरती दे उत्ते विचर सक्ये तो एथे मैं वी बेंती करांगा डरपोक पुना कायरता निमो चूनता ये वकरियां चीजाने निमरता साध संगत जी अंदरली बहुत वड़ी अमीरी है बड़ी वड़ी बक्ष शे गुणा दे हुंदिया निर्मान रहना तान दे हुंदिया निताने बन के रहना ये बड़े पावदी चीजाओ दिया दातानू अंदरों संबालना जी में द्रखदिया टेनिया फाल पाके नीमिया हो जान दिया ये अंदरली इदन दी खेड है सत्गुर केंदे मिठत नीमी नान का गुण जंगियाईया तत तो खेर सत्गुर सचे पाथशा बक्षिश कर दे जंगियाईया बुरे आईया दी खेड चल रही है पर उदे तो अगली खेड ए जिननी नाम ते आया सारा निर्मल हो जाएंगा नाम विच नाम आउशदी है सारे रोग कट दिन दी है एसलिह केंदे जिननी नाम ते आया गये मसकत काले बरी कालना काल देने जेडे कालना कालनी रसना नाल वी जपना जेडे रसना नल जपन दा खंडन कर देने उना नू डूंगा आन पाव नहीं है पखंड हो सकता है पर गुर्बाणी केंदी कबीर राम कैन मैं पेद है ये ते कव वखरा वखरा पेद है पर कैना ये पखंड ये दा पावो ना नू सोजी नहीं है बहुती साद संगत जी पर सत्गुरु केंदे रसना नल जपने तेरी तवक्को ओसपा से दी बन जाए खेच ओसपा से दी बन जाए गुरबाणी दी एही वड़े आईया जिन्नू वेखिया नहीं होदे प्यार में चुठना बैठना हो जान दा है गुरु गरंद साब जी दी किड़ी बड़ी साटे ते मेरा इस जगत दे उते जिन्नू देखिया नहीं जी दी पहलना कोई सियान नहीं ओधना आपां देखिये ते प्यार बन दे बिन देख्या उपजै नहीं आसा जो दी सैसो होए बिन आसा अगतर विदास जी पर गुर्बानी दी कैड़ी बरकते बानी पढ़ देआं पढ़ देआं जी देता कि इंदरे नहीं पहुच सकदे मन बुद्धी नहीं पहुच सकदी आ करम इंदरे पाजदाउड करके असी पहुच नहीं सकदे जेड़ा अगम अगोचर अभिनासी है अचेद है अपेद है अनाम है अठाम है बाणी सनोदे प्यार विच डोब दिन दी है गुरु गरंस साफ जी दिमाहान बरकते गंगा तुरों गुरु नानक लेके आए जिना दी याद विच प्यार विच आजापा जोड रहे हां तो साथ संकत जी पूरण संक जी कहन दे जेड़ा नाम विच लग जान दा है पाही ए चंगियान्या बुर्यान्या तो अगे ले जान दा है एथे ते कई वरी प्रत में शुरू शुरू विच एदां दी खेड़ा नाम जपना प्रभू नू माँ प्यो जान लेना ते माँ अपने मेलेक चेले बचियानू सुट दी थोड़ी या चोक के गल नाल लओं दी या निर्मल कर दी या शिनान करवं दी या कपड़े बदल दी या एदना साथ संकत जी पर नाम बंदगी सत गुरू केंदे ने से सिमरें जिन आप सिमराए नान कतां कै लागों पाएं तो आखरी पंकती विचे पहले स्लोक दे सत गुरू केंदे ने तिना सवारे नान का जिनको नदर करे किसे दे बारी सोख ते दुख जा सहूलतां ते एक पासे रात नूँ पैरे दारी करन वाले नूँ किते आपनी अकल विचे तोल के एंज नहीं कहना भी ये परवान चड़े होए ने नहीं इना विच्चों कोई भी जेडा होवे तिना सवारे नान का जिनको नदर करे हे नान के इंज कै किसे दे उते वी ओ नदरे इनायत कर दे वे मेर कर दे वे उना नू सवार देंदे शिंगार देंदे तार देंदे महला दूजा आप पे साज्ये करे आप जाई पे रख है आप आप पे ही सारी खेडोस ने साजी है साद संगत आप पे बनत बनाई आप पे ठाट बनाया है गुरु गरंद साब केंदे ए जो सारा संसार दा सिल्सला चल रहा है आप पे साज्ये करे आप एदे विच कारज करण दी सत्यावी उसे ने पाई है जाई पे रख है आप वखरियां वखरियां थामा सारी उत पती जैसा के जपजीसा विच किया है रातीं रुतीं थित्तीं वार पमन पाणी अगनी पा तिस विच तरती थाप रखी तरमसाल तिस विच जी जुगत के रंग तिन के नाम अनेक अनंत हुने थिवी इद्धान दा कुई सत्गुरु सानूं दसरे ने केंदे आपे साजे करे आप जाई पे रखे आप तिस विच जन्त उपाये के इस सारी स्रिष्टी विचों ने सारी जड़ी कलावी आप पाई साजेया वी आप है थां थां दे ठिकाने मी आप उसने बनाए ने तो साधे संगत जी अग्गे बक्षिश कीती है ये जो सृष्टी है उदी जनी होई तिस विच जन्त उपाएक है उदे विच जानदार जीव जेड़े उसने बनाए ने तिस विच जन्त उपाएक है जेड़े जेड़े वी उसने जन्त पैदा कीते ने देखे थाप उनानू थाप के बना के वेख रहे है संबाल कर रहे है तांक एक नानक चिंता मत करो, ओ संबाल कर रहे हैं, ओदा असी मनुख हां, करता पुर्खदा सिमर्ण कर दियां, वे लड़नी रहना, असी करने कुछ, उद्धम करेंदियां जीयो तूं कमाम दियां सुक पुंच, डू दराइट एंड ट्रस्ट इन गाड, नेक पुरशारत क करो, ते प्रभू दे उद्धे परोसा रखो, पंखी वी स्वेरतों आलने छट के खुराक दी पाल विच तोर पेंदेने, पर सत्गुरु दस रहने, तू चिंता नहीं करनी, ओसनु तेरी फिकर है, सत्गुरु केंदे तू उद्धम करने आहर, तिस विच जंत उपाए के, समबाल कर दे, ति समबाल कर दे, ति समबाल दे, कुई अगला निजम है, ओ अपने विच ले कर लेंदे, नास कर दिन दे, यह बिकुई ओदी खेड तिस विच जन्त उपाए के देखे था आप बना के देख रहे है संबाल कर रहे है उसारियां दी फिर उथा आप आपने विच ले कर लेंदे किस नों कही है नान का सब किछ आप पे आप तन गुरु अंगद देव सचे पाथशा इस सलोक दी आखरी पंक्ती विच कहनने है नान का किस नों कही है नान का ये थे जो कुछ भी खेड वरतरया है सद संगत जी ये द्रिष्टी है जिनान वो दे देंदे कारणां दा कारण नजर आउन लग पेंदे तांकिया है कारण करते वस है तांकिया है कारण कारण प्रभ एक है इना अकारां तो पिछे जिनान दी सुर्थ निरंकार तक चले जन दी है सत्गुरु दी बाणी केंदी ये ना सरीरान वे कपड़े ने जिमें कोई बंदा कपड़े बदल के आजए आपा पोल थोड़ी जन दे हाँ जिनान दे कोले रोहानी द्रिष्टी गुरु नानक ने वक्षिश कीती है साद संगत जी ओनान वे सरीर कपड़े दी नियाईं दे सरे ने सत्गुरा ने बाणी विच बारंबारे दा जिकर कीता है तो माराज जी दया द्रिष्टी करन क्योंके अदिस्ट दिसैता कहे आ जाए बिन देखे केना बिर्था जाए बड़ी दुनिया बिना देखे तो कहे रहे रोला वदर ए संसार देविच हमें अपनी तो मंजिल पता ना थी रा औरों ने जो पूछी तो बता दी हमने अपना पता नहीं सी होर पुछ दै बंदा ओदे अग्याए वही वड़ा विद्वान बन जान दै ग्यानी बन जान दै तो साथ संगत जी साथ गुरू जी दया द्रिष्टी करन मेहर करन माराज केंदे अदिस्ट दिसैता कहे आ जाए बिन देखे केना बिर्था जाए ते कञ्या ने होन केना शुरू कीता है जेड़ा दिसदाई नहीं हो दी गल्ली छट देओ फिर बंदा नास होन वाले जगत विच टिक गया उदा रोना नहीं मिट सकदा इस तरती तो रोंदा कुरू लांदा जाएगा रोंदा आया रोंदा रहेगा सारी जिंदगी उस सिम बरन पजन तो बिना रोंदियां कुरू लांदियां जाएगा इसलिए सत्गुरा ने ये थे बड़ी बक्षिश की ती केंदे अदिस्ट दिसएतां कहे आ जाए बिन देखे केंदा बिर्था जाए गुर्मुख दी सैस है जो सुपाए मैं वैसे पहला ये दी व्याखिया थ गुर्मुख दी सैस है जो सुपाए सैस है जो सुपाए दार तुन दे निर्यतन सुते सिद्धा पा केंदें केंदे गुर्मुख दी सैस है जो सुपाए पर केंदे करना की है सेवा सुर्थ एक चेतलाए तु अपने चेतनों वेखनें एक दी सेवा बगती विच लानें एक दी याद विच जोडने किसनू कही है नान का सब किछ आप पे आप जगत दे काउतकान वेख के किनू आखिये हे नान का सब कुछ करन करान विच किसनू कही है नान का सब किछ आप पे आप वो आप पे आप कर रहे है ओ अब पुल है उदे कीते विच पोल नहीं है तेरे कार सदा सदा है नियाओं इदना गुर्मुख पदवी गुर्मुख गुरु दे प्यारे सदा अनंद ते खेडे विच रहन देने नानक पगता सदा विगास सुने हैं दूख पाप का नास तो पवडी दी विचार कल दे दिवान विच आप जी दे नाल संजय करन दा यतनो वेगा नाले गुरु बाबा जी दे पावन पवित्र आगमन दी कथा राय पोहे दी तलवंडी जदो सद्गुरा ने ओस तर ती दे उतेस जगत विचा के सब न खिया ना पामे मेरा दौलता पहला माता पिता ने रखिया सी पर सची दौलत में नू अज नसीब होई है तो कल नू अपन दाता जी दे आगमन दी कथा संजय करांगे बेयंत पुलांदी खिमा बक्ष देनी जी आप संगतान दातान वाद जिना ने बड़े प्यार अद्व सेथ सर्वन की तैफते बुलाओ जी वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फते